हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है moths VS butterflies और इस वीडियो में हम moths और butterflies के जो की डिफरेंसेस होते हैं उनको डिस्कस करेंगे और moths और butterflies दोनों जो हैं ये ऑर्डर लेपिडोप्टेरा से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट सबसे पहला डिफरेंस जो है विंग्स एट रेस्ट कि जब ये रेस्टिंग फेज में होते हैं तो इनके जो विंग्स हैं उनकी पोजीशन क्या होती है। तो butterflies जो होती हैं ड्यूरिंग रेस्टिंग फेज इनके विंग्स जो हैं ये क्लोज्ड होते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे इस फिगर में देख सकते हैं कि butterflies जो हैं इनके विंग्स ड्यूरिंग रेस्टिंग फेज यहाँ पे इनके जो बॉडी है इनकी इसकी डोर्सल साइड पे क्लोज्ड स्टेट में ऊपर की तरफ प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। जबकि moths जो हैं इनके विंग्स जो हैं ये ओपन होते हैं ड्यूरिंग रेस्ट। यहाँ पे आप इस फिगर में इस चीज़ को ऑब्जर्व कर सकते हैं, ठीक है। तो मीन्स के जो butterflies हैं इनके विंग्स इनके जो एब्डोमेन थोरेक्स है इसकी डोर्सल साइड पे क्लोज्ड स्टेट में प्रेजेंट होते हैं, जबकि moths के विंग्स जो हैं ड्यूरिंग रेस्टिंग फेज ये ओपन स्टेट में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और कभी कभार मतलब butterflies जो हैं ड्यूरिंग सन बास्किंग ये अपने विंग्स जो हैं इनको ओपन करती हैं ताकि तमाम एरिया जो है ये एक्सपोज हो सके। अब butterflies और moths जो हैं ये किस टाइम पे एक्टिव होती हैं, इनका मैक्सिमम एक्टिविटी का टाइम क्या होता है? तो butterflies जो हैं ये डे टाइम पे एक्टिव होती हैं, इसलिए हम कहते हैं कि ये डायर्नल हैं, जबकि moths जो हैं ये नाइट टाइम पे एक्टिव होती हैं और इनको हम नॉक्टर्नल कहते हैं। एंटीनी की अगर बात की जाए तो moths जो हैं इनके एंटीनी फेदर शेप्ड होते हैं। यहाँ पे आप जो इस फिगर में देख सकते हैं कि इनके एंटीनी जो हैं ये फेदर शेप्ड होते हैं और कर्व्ड स्ट्रक्चर होता है इनका, जबकि butterflies जो हैं इनके एंटीनी स्ट्रेट होते हैं, लॉन्ग होते हैं और इनका जो एंटीनी है उसके एंड पे जाके बल्ब लाइक स्ट्रक्चर जो है ये प्रेजेंट होता है, ठीक है। और लेकिन कुछ moths जो हैं एक्सेप्शंस की अगर हम बात करें तो उनमें फेदर्ड एंटीनी प्रेजेंट नहीं होते, जैसे कि ज़ोडिक moth है। और इन moths के जो एंटीनी होते हैं ये बिल्कुल स्ट्रेट होते हैं, कर्व्ड नहीं होते, ठीक है, और फेदर शेप्ड भी नहीं होते। नेक्स्ट frenulum. Frenulum जो है ये बेसिकली एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो कि wing coupling apparatus का एक पार्ट है। विंग कपलिंग से मुराद ये है कि फोर विंग और हाइंड विंग जो है ये जो है ये एक दूसरे के साथ बिल्कुल कह लें कि कपलिंग हो जाती है इनकी और जो है दोनों एक साथ बीट करते हैं ड्यूरिंग फ्लाइट, ठीक है। तो जो moths होती हैं इनमें frenulum जो है ये प्रेजेंट होता है। यहाँ पे आप इस फिगर में ये जो देख सकते हैं कि एक स्लेंडर सा स्ट्रक्चर है ये और यहाँ पे ये डार्क सा, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है इनके जो हाइंड विंग है इसकी जो लीडिंग एज होता है वहाँ पे प्रेजेंट होता है और ये फोर विंग के साथ जो है ये फोर विंग के ऊपर स्ट्रक्चर होता है जिसको हम रेटिनिकुलम कहते हैं, जो यहाँ पे आप एक स्ट्रक्चर देख सकते हैं।
ये, ठीक है। तो इन दोनों की आपस में क्या होता है, ये कपलिंग हो जाती है और इस तरीके से जो फोर विंग और हाइंड विंग है ये ड्यूरिंग फ्लाइट एक बिल्कुल एक साथ बीट करते हैं, ठीक है। और लेकिन butterflies जो हैं इनमें ये frenulum प्रेजेंट नहीं होता और butterflies में आपने देखा भी होगा कि फोर विंग और हाइंड विंग जो है ये ड्यूरिंग फ्लाइट बिल्कुल वाज़ेह तौर पे सेपरेट विंग्स के तौर पे नज़र आ रहे होते हैं। नेक्स्ट है प्यूपी। प्यूपा जो है ये एक जो डॉर्मेंट स्टेज होती है इंसेक्ट्स के लाइफ साइकिल में, उसको हम प्यूपा कहते हैं। और इसमें क्या होता है कि एक प्रोटेक्टिव केस होता है जिसके अंदर जो लार्वा जो है ये स्पिन करता है, ठीक है, अपने इर्द गिर्द बना लेता है। और ये जो डॉर्मेंट स्टेज होती है ये प्यूपा, इसको हम प्यूपा कहते हैं और इससे फिर जो है ये एडल्ट इमर्ज करते हैं। तो बटरफ्लाई के जो कैटरपिलर्स होते हैं इन ये एक प्यूपा स्पिन करते हैं, ठीक है, इसको हम क्राइसैलिस कहते हैं। यहाँ पे आप ये जो है ये बटरफ्लाई का प्यूपा है, ठीक है। तो ये जो है ये प्रोटीनेशियस नेचर होती है इसकी, it is proteinaceous in nature और ये हार्ड होता है। और जबकि जो moth के कैटरपिलर्स होते हैं ये एक सिल्कन प्यूपा जो है इसको स्पिन करते हैं। सिल्क जो है बेसिकली उसकी कंपोजिशन होती है और इसको हम कोकून भी कहते हैं। butterflies का जो होता है इसको हम क्राइसैलिस कहते हैं, जबकि moths का जो डॉर्मेंट स्टेज है या प्यूपा स्टेज है इसको हम कोकून भी कह सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो है ये मेजर डिफरेंसेस हैं moths और butterflies में। जबकि अगर जनरली बात की जाए, अगर इनके कलर्स के बारे में बात की जाए तो जनरली स्पीकिंग जो moths होती हैं ये थोड़ी डल कलर होती हैं, जबकि जो butterflies हैं इनके अंदर वैरायटी ऑफ कलर्स जो है ये पाई जाती है।